नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं Nitesh. दोस्तों यहां बात करेंगे ugc net के बारे में। तो पहली और अच्छी खासी जो जानकारी है वो ये है कि अगर आप मान लीजिए ugc net का एग्जाम दे रहे हैं इस बार, तो इसकी एग्जाम डेट आगे बढ़ गई। ये एक सामान्य सूचना है, लेकिन इससे बड़ी सूचना ये है कि अगर आप वास्तव में नेट का एग्जाम दे रहे हैं, नेट या जेआरएफ पास करते हैं, तो आपका फ्यूचर काफ़ी उज्जवल हो सकता है। उसका रीजन आपको बता देता हूं। आज ही जब कैबिनेट में कल ये क्वेश्चन आया था कि कुल केंद्रीय विद्यालयों में कितने पद खाली हैं, तो जानकारी मिली कि कुल 42 केंद्रीय विश्वविद्यालयों में, 42 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में अट्ठारह हज़ार छह सौ सैंतालीस पद खाली हैं। अब इनमें सीधी सी बात है, नियुक्ति उन्हीं को मिलेगी जो यूजीसी की नियमावली के हिसाब से, यूजीसी रेगुलेशंस 18 के हिसाब से योग्यता रखते होंगे। तो वहां आपको नेट, स्लेट, सेट और इसके अलावा आपको पीएचडी और एमफिल, ये पांच चीजें हैं। इनमें से कहीं ना कहीं कोई ना कोई कोर्स किया हुआ होना चाहिए या कोई ना कोई एग्जाम इनमें से पास किया हुआ होना चाहिए। कॉलेज में अगर आप लेक्चरर बनना चाहते हैं, व्याख्याता बनना चाहते हैं, तो नेट एग्जाम दिए बिना, नेट क्लियर किए बिना आपका ये हो नहीं सकता। और लगभग हर और लगभग हर सब्जेक्ट में आपका नेट होता है और साल में दो बार होता है, ये आपको बेनिफिट मिलता है। नेट की आप तैयारी करते हैं तो बाकी जो टीचर्स के एग्जाम है वो तो आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं, खास करके TGT PGT वालों को तो बहुत फायदा होता है। इसलिए नेट की बात करें ugc net की, तो ये 24 सितंबर को अब आपका होगा, इसकी नई डेट आ गई है, ये एक बार आप देख लें। ये होना था एक्चुअल में अभी 16 तारीख से, लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि आईसीएमआर वाला जो नेट है उसकी डेट्स टकरा रही हैं, ठीक है। तो वो आईसीएमआर वाला एग्जाम है वो 16, 17, 22 और 23 को होने वाला था, तो वो तो एच है, लेकिन इन्होंने नेट ugc net था उसको अब 24 सितंबर से ये एग्जाम आपका होगा। ये हुई। अब रिक्तियों की संख्या की बात करें तो 42 सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं जिनमें अट्ठारह हज़ार छः सौ सैंतालीस पद रिक्त हैं। इनमें शैक्षणिक पद कितने हैं, तो शैक्षणिक पदों की बात करें तो 6210 पद हैं आपके शैक्षणिक, यानी कि कॉलेज में लेक्चरर्स, प्रोफेसर्स, assistant professors के कुल मिलाकर के ये पद हो गए आपके 6210। बाकी आपके एलडीसी, यूडीसी, फोर्थ क्लास और जो प्रबंधकीय संवर्ग वाले पद हैं उनकी पदों की संख्या है 12437। तो ये भी काफ़ी अच्छी खासी संख्या है। अब इसमें आपको भर्ती के मौके बार बार मिलेंगे। उसका रीजन है कि सरकार ने कहा है कि जून 2019 में ही इनकी भर्ती के लिए कह दिया गया था, लेकिन भर्तियां कौन करेगा, यूनिवर्सिटी अपने अपने लेवल पे करेंगी। आपने देखा होगा इसी महीने पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेज में तो लगातार वैकेंसी निकली, कम से कम 20 से अधिक जगह वैकेंसी निकली हुई है, तो वो मैंने अपने इस चैनल पर बताया भी है। तो अब आगे आने वाले समय में हर यूनिवर्सिटी पे अपनी अपनी भर्तियां निकलेंगी, असिस्टेंट प्रोफेसर्स की, कॉलेज लेक्चरर्स की, व्याख्याताओं की, प्रोफेसर्स की, प्रिंसिपल्स की, ये सारी की सारी वैकेंसियां अब निकलने वाली हैं और बहुत ज़्यादा इसमें टाइम नहीं है, क्योंकि अब आने वाला टाइम वैसे भी चुनाव का है और सरकार इसमें कोई ना कोई ऐसी लॉलीपॉप जरूर लेकर के आएगी जिसको पब्लिक बड़े आराम से खाती है और उसके बाद वो वोट भी करती है, ठीक है। वो लॉलीपॉप खट्टी निकलती है, वोट किसी के काम आ जाता है, ये चीज़ें होती हैं इसमें। तो यहाँ मैंने आपको बताया, तो इसमें जून 2019 में निर्देश दे दिए थे कि विश्वविद्यालय अपने स्तर पर भर्तियां कर सकते हैं। तो दोनों चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अगर आप नेट क्लियर करते हैं तो आपको बेनिफिट होने वाला है इन फ्यूचर।
ऑलरेडी नेट बहुत सारे बैठे हैं, लेकिन काफ़ी ओवर एज भी हो गए। तो ये मत सोचना कि ऑलरेडी नेट नेट वाले बहुत बैठे हैं तो हमारा नंबर नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। बाजार में एक दुकान होती है, दो दुकानें होती हैं, उसके फिर भी लगातार दुकानें खुलती रहती हैं, उनके मुहूर्त होते रहते हैं। तो बहुत सारी बंद होते रहती है और बहुत सारी चल निकलती हैं। तो आपका भी ठीक ऐसा ही सिस्टम है। एजुकेशन की दुकान में कहीं ना कहीं आपका भी शटर ओपन हो सकता है, घबराने की बात नहीं है। आप नेट की तैयारी करें, अच्छे से एग्जाम दें और अच्छे से तैयारी करने के बाद आपका हो सकता है कहीं ना कहीं जॉब आपको गवर्नमेंट का मिल जाए। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।